बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students. Today is the second lecture from the outline Pteridophytes, and in this lecture we will discuss some general characteristics of Lycopsida and we'll discuss its type Selaginella. Lycopsida से पहले हम साइलोप्सिडा पढ़ चुके हैं। साइलोप्सिडा में हमने टाइप साइलोटम को डिस्कस किया था। तो साइलोटम जो है हमने कहा कि ये बहुत प्रिमिटिव टाइप है टेरिडोफाइट्स में, और उसमें हमने कहा कि उसके जो स्पोरोफाइट है उसमें सिर्फ स्टेम होती है, रूट्स और लीव्स उसमें नहीं होते। तो आज जो हम पढ़ रहे हैं Lycopsida, इसके मेंबर्स को क्लब मॉसेज या स्पाइक मॉसेज भी कहा जाता है। इसमें कुछ लिविंग रिप्रेजेंटेटिव्स भी हैं और कुछ फॉसिल्स भी हैं, ऐसे प्लांट्स जो कि एक्सटिंक्ट हो गए हैं, ख़त्म हो गए हैं। तो इसकी जो स्टेम, स्टेम है वो इरेक्ट ब्रांचेस भी हैं उसकी, और अंडरग्राउंड राइजोम की सूरत में भी पाई जाती है। अब इसमें स्टेम भी है, इसकी रूट्स भी हैं और लीव्स भी हैं। फिर ये कि इसमें जो ब्रांचेस होती हैं वो डाइकोटोमसली ब्रांच होती है इसकी स्टेम, जैसे हमने साइलोटम में बात की थी कि हर एक ब्रांच दो दो में मज़ीद डिवाइड होती जाती है, या फिर ये मॉडिफाई हो जाती है इंटू सूडोमोनोपोडियम, कि एक जो है मेन एक्सिस के तौर पे एक्ट करती है और एक मेन एक्सिस जो होती है स्टेम की उसके अराउंड जो है ब्रांचेज अराइज होती हैं। रूट्स इसमें एडवेंटिशियस होते हैं, ऐसे रूट्स जो किसी और पार्ट से अराइज होते हैं, मीन स्टेम से अराइज हो रहे हैं या फिर किसी और जनरल प्लांट बॉडी से अराइज होते हैं। तो यहाँ पर जो रूट्स हैं वो राइजोम से अराइज होते हैं, इसलिए ये एडवेंटिशियस में ही आ जाते हैं। Stele is in most genera is protostele. Stele में हम बात करते हैं अरेंजमेंट ऑफ वेस्कुलर टिश्यूज़ की, जाइलम और फ्लोएम की अरेंजमेंट। तो इसमें जो अरेंजमेंट है जाइलम फ्लोएम की, मीन्स जो इसमें स्टील है वो मोस्टली प्रोटोस्टील है। प्रोटोस्टील वो टाइप है जिसमें सेंटर में पिथ मौजूद नहीं होती, बल्कि सेंटर में जाइलम होता है और उसके अराउंड फ्लोएम होता है। प्राइमरी जाइलम जो इसमें है वो एक्सार्क है। अब जो प्राइमरी जाइलम बनता है उसमें दो तरह के सेल्स होते हैं। जो अर्ली डिफ्रेंशिएट होते हैं जाइलम के सेल्स वो कहलाते हैं प्रोटोजाइलम, और जो बाद में डिफ्रेंशिएट होते हैं वो कहलाते हैं मेटाजाइलम। तो प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ हो और मेटाजाइलम अंदर की तरफ हो तो ये इसमें पोजीशन उनकी कहलाती है एक्सार्क की अरेंजमेंट। ठीक है, एग्स मीन्स आउटसाइड। तो प्रोटोजाइलम जो है बाहर की तरफ आउटसाइड होते हैं और अंदर की तरफ मेटाजाइलम होते हैं। ठीक है, हमने कहा कि स्टील जो है इसमें प्रोटोस्टील है, मींस इसमें पिथ नहीं होती, लेकिन कुछ जेनरा में स्टील जो है वो साइफोनोस्टील है, मींस कुछ में पिथ होती है। साइफोनोस्टील वो टाइप है जिसमें सेंटर में पिथ होती है और उसके बाद फिर कंसेंट्रिक रिंग्स होते हैं जाइलम और फ्लोएम के। या फिर पॉलीस्टील भी है कि बहुत सारे वेस्कुलर बंडल्स जो हैं वो स्कैटर्ड होते हैं इसमें, इसके ट्रांसवर्स सेक्शन में अगर देखें। लीफ गैप्स आर एब्सेंट. फिर इनके जो लीव्स हैं They are small resembling to the leaves of mosses. Size में छोटे हैं क्योंकि अभी इनमें एवोल्यूशन हो रही है, लीव्स डेवलप हो रहे हैं और छोटे-छोटे होते हैं, जैसे कि मॉसेज में हैं, ब्रायोफाइट्स में हमने पढ़े थे मॉसेज, फ्यूनेरिया आपको याद होगा। तो मॉसेज में जिस तरह के साइज़ होता है लीव्स का, इनके भी उतनी ही साइज़ के होते हैं। So they are also called club और स्पाइक मॉसेज। इसी वजह से इनको क्लब मॉस या फिर स्पाइक मॉस कहा जाता है। और इसके अलावा the leaves are small and single veined, छोटे साइज़ के हैं। छोटे साइज़ के जो लीव्स होते हैं उनको माइक्रोफिल्स कहा जाता है। तो ये माइक्रोफिल्स, अ, इनमें लीव्स होते हैं और इनके अंदर सिंगल वेन होती है वैस्कुलर, अ, टिश्यूज़ की। और फिर ये कि इनमें जो अरेंजमेंट होती है लीव्स की स्टेम के ऊपर, वो या तो स्पाइरल होती है या अपोजिट होती है। अब लीव्स की अरेंजमेंट स्पाइरल कौन सी होती है कि अगर लीव की मेन एक्सिस पे एक ही पॉइंट से दो से ज़्यादा लीव्स अराइज हो रहे हैं और स्पाइरली अरेंज्ड हैं स्टेम के अराउंड, तो वो स्पाइरल अरेंजमेंट होगी। और अपोजिट अरेंजमेंट वो होती है जिसमें एक ही पॉइंट से दो लीव्स अराइज हो रहे हैं और एक ही पॉइंट पे वो दो अपोजिट पोजीशन पे हैं, ठीक है, एक राइट साइड पे एक लेफ्ट साइड पे, तो ये अरेंजमेंट अपोजिट होती है। इसके अलावा इसमें जो रिप्रोडक्टिव लीव्स हैं वो कहलाते हैं स्पोरोफिल्स। स्पोरोफिल्स के ऊपर स्पोरेंजिया पाए जाते हैं और स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर्स होते हैं। अब ये जो स्पोरोफिल्स हैं ये मिल के अरेंज हो के एक कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो ये जो इनका रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है वो कोन पे, अ, अ, पे कंपोज होता है। उस कोन को स्ट्रोबिलस भी कहते हैं। एक है तो स्ट्रोबिलस, ज़्यादा कोन्स हैं तो फिर strobili. The strobili of Lycopsids are club और स्पाइक शेप्ड। और इनकी जो शेप होती है इनकी स्ट्रोबिलस की, इनकी कोन की, क्लब शेप्ड होते हैं या स्पाइक शेप्ड होते हैं। अब इनको क्लब मॉसेज इसलिए कहा जाता है कि इनके जो कोन है, स्ट्रोबिलस है, वो क्लब शेप्ड है, और मॉसेज किस लिए कहा जाता है कि इनके जो लीव्स हैं वो मॉसेज से रिजेंबल करते हैं। फिर इनमें जो स्पोरोफाइट है होमोस्पोरस भी हो सकता है कुछ मेंबर्स में, कुछ में हेट्रोस्पोरस होता है। अगर तो एक ही तरह के स्पोरेंजिया पाए जाते हैं एक प्लांट के अंदर तो उसमें तमाम स्पोर्स एक ही जैसे होंगे, ठीक है। स्पोरेंजिया अगर एक ही टाइप के हैं तो उसमें बनने वाले तमाम स्पोर्स एक जैसे होंगे और ये कंडीशन कहलाती है होमोस्पोरस कंडीशन। हम कहेंगे कि स्पोरोफाइट जो है वो होमोस्पोरस है और ये कंडीशन होमोस्पोरी कहलाएगी। इसी तरह से वो स्पोरोफाइट जिनमें दो मुख्तलिफ तरह के स्पोरेंजिया बने, एक स्पोरेंजिया कहलाए, अ, माइक्रोस्पोरेंजियम और दूसरा जो टाइप हो वो मेगास्पोरेंजियम। दो मुख्तलिफ तरह के स्पोरेंजियम अगर बनते हैं तो इनके अंदर बनने वाले स्पोर्स भी दो मुख्तलिफ तरह के होंगे, ठीक है। तो ये जो स्पोरोफाइट होगा ये कहलाएगा हेट्रोस्पोरस और ये कंडीशन कहलाएगी हेट्रोस्पोरी। आज हमने जो टाइप इसकी डिस्कस करनी है Selaginella, वो भी हेट्रोस्पोरस स्पोरोफाइट है, मीन्स उसमें मेगास्पोरेंजियम भी बनेंगे और माइक्रोस्पोरेंजियम, दो डिफरेंट टाइप्स के स्पोर्स बनेंगे। इसका जो गैमीटोफाइट है वो अंडरग्राउंड होगा फिर इसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होगी, दोनों जनरेशन पाई जाएंगी। डोमिनेंट जो जनरेशन है वो स्पोरोफाइट है और उसके बाद फिर शॉर्ट लिव्ड गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट इसमें इंडिपेंडेंट है, डिपेंड नहीं करती स्पोरोफाइट पे, रिड्यूस्ड इन साइज है और इट इज़ कॉल्ड प्रोथेलस क्योंकि इसका स्ट्रक्चर थैलाइड स्ट्रक्चर है। ये थैलस जो है इसका प्रोथैलस, ये इरेक्ट भी हो सकता है, सबटेरेनियन, हॉरिजॉन्टली ग्रो भी कर सकता है, ट्यूबरस फॉर्म में भी हो सकता है या फिर सेप्रोट्रॉफिक भी हो सकता है। सेप्रोट्रॉफिक मीन्स डिकम्पोजर। फिर ये जो इसका मैच्योर गैमेटोफाइट होगा, it consist of upper cushion like generative region and lower food filled nutritive region. Archegonia develop in the upper region. Embryo is quadrant type. इसमें जो एम्ब्रियो बनेगा उसमें फर्स्ट टू डिवीजन्स वर्टिकल होंगी और तीसरी डिवीजन जो है वो हॉरिजॉन्टल होगी। इस तरह से तीन डिवीजन्स के बाद ये एट सेल्स बनाता है, ऑक्टेंट कहलाता है और ये जो इसकी टाइप है ये क्वाड्रेंट टाइप कहलाती है। So let's discuss its type Selaginella. Selaginella की सिस्टमेटिक पोजीशन देख लेते हैं, जिसकी टेक्सोनॉमिक पोजीशन है, it belongs to division Lycopsida, Lycophyta भी कहते हैं इसे, क्लास लाइगुलोप्सिडा, ऑर्डर Selaginella से Selaginellales, family Selaginellaceae and genus is Selaginella. Tropical plant है ये, वर्ल्ड वाइड इन डिस्ट्रीब्यूशन है। डैम्प फॉरेस्ट में ये ज़्यादा ग्रो करता है जहाँ पर मॉइस्चर अवेलेबल हो। उसके अलावा टेम्परेट रीजन्स में या मॉइस्ट शेडी प्लेसेस पे भी ये ग्रो करता है। जनरल स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं, जैसे मैंने पहले बताया कि इसके स्पोरोफाइट में रूट, स्टेम और लीव्स ये तमाम पार्ट्स पाए जाते हैं। इसकी जो मेन स्टेम है इट इज़ प्रोस्ट्रेट, ठीक है। ये प्रोस्ट्रेट मीन्स जो कि क्रीपिंग हो, अलॉन्ग द ग्राउंड जो है वो ग्रो करे और वहाँ से कुछ फिर इरेक्ट ब्रांचेज ऊपर की तरफ भी अराइज होती हैं। मेन जो स्टेम है हमने कहा वो तो प्रोस्ट्रेट है कि वो इस तरह से अलॉन्ग द ग्राउंड जो है वो ग्रो करी और उसमें से कुछ ऊपर की तरफ इरेक्ट ब्रांचेज भी अराइज होंगी और जो इसमें ब्रांचेज होंगी दे आर अरेंज डाइकोटोमसली और सूडो मोनोपोडियल मैनर। जैसे हमने पहले बात की कि या तो डाइकोटोमस या फिर सूडो मोनोपोडियल के एक मेन एक्सिस के तौर पे एक्ट करेगी और फिर उसके साथ साइड ब्रांचेज अराइज होंगी। Shoot apex consist of single apical cell. फिर इसमें होता है rhizophore. Main stem develops leafless structures called rhizophore. It arises from prostrate stem near the point of branching. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इसका स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर ये जो स्टेम है, ये मेन स्टेम, ये इस तरह से प्रोस्ट्रेट है, ठीक है, अलॉन्ग द ग्राउंड ग्रो हो रही है। फिर इसमें कहीं कहीं से इरेक्ट ब्रांचेस ऊपर की तरफ भी अराइज हो रही हैं, यहाँ से है, यहाँ से है, यहाँ से इरेक्ट ब्रांचेस हैं ऊपर की तरफ। इसकी स्टेम जो है वो थॉरली आप देख रहे हैं कि वो कवर्ड है विद लीव्स, कि उसके ऊपर लीव्स हैं, इरेक्ट ब्रांचेस पे भी और इस प्रोस्ट्रेट पे भी, ठीक है। अब जिस पॉइंट से ऊपर की तरफ इसकी स्टेम अराइज हो रही है, इरेक्ट स्टेम, वहीं से नीचे की तरफ आप देख रहे हैं कि ये एक स्ट्रक्चर अराइज हो रहा है, स्टेम लाइक है, लेकिन इसके ऊपर लीव्स नहीं हैं, ठीक है। तो ये अंडरग्राउंड जो है ये इस तरह से ग्रो कर रहा है और ये कहलाता है राइजोफोर, और इसी राइजोफोर से रूट्स फिर अराइज हो रहे हैं। तो ऊपर की तरफ ये इरेक्ट ब्रांचेस और नीचे की तरफ राइजोफोर।
Rhizophore grows downward and develop roots. Rhizophore are intermediate in structure between the root and the stem. अब ये जो राइजोफोर है ना तो ये टोटली स्टेम से रिजेंबल करता है ना ही रूट से। हम कह सकते हैं कि ये लीफलेस ब्रांच है जो कि इस तरह से डाउनवर्ड ग्रो करती है और इसके नीचे से फिर रूट्स अराइज होते हैं। ये नेचुरली फॉर्म में आप देखें तो इस तरह से ये Selaginella का प्लांट जो है वो ग्रो हुआ नज़र आता है। ये इसका प्रोस्ट्रेट पार्ट है और ये इरेक्ट ब्रांचेज हैं। Rhizophores are intermediate in structure between the root and the stem. It is without nodes and internodes. Stem हम नहीं कह सकते क्योंकि इसमें नोड्स इंटरनोड्स नहीं हैं। और इसके अलावा कुछ साइंटिस्ट का ये कहना है कि ये जो है ये एडवेंटिशियस रूट्स हो सकती हैं, लेकिन इसमें जो प्रॉपर रूट्स हैं वो इसके अंडर साइड से ही अराइज होती हैं। Roots, rhizophore develops adventitious roots at its tips. The roots of young sporophyte are primary, all other roots are adventitious. जो यंग स्पोरोफाइट होगा उसमें तो जो प्राइमरी रूट होगा वो उसका जो एम्ब्रियो से अराइज होता है वही होगा, और उसके बाद बाकी जो भी रूट्स डेवलप हो रहे हैं वो एडवेंटिशियस होंगे। In some species of Selaginella aerial roots are present. कुछ स्पीशीज़ में ऐसे रूट्स भी होते हैं जो कि अपवर्ड ग्रो करते हैं, जिन्हें एरियल रूट्स कहा जाता है। नेक्स्ट इसमें है leaves. The main stem and the branches are covered by green leaves. Each leaf has a ligule. हर एक लीफ के साथ एक छोटी सी मेम्ब्रेनस आउट ग्रोथ होगी साइड पे, जिसे लाइग्यूल कहते हैं। मींस लीफ के बेस पे एक आउट ग्रोथ है जिसे हम लाइग्यूल कह रहे हैं। लाइग्यूल जो है ये वेस्टिजियल ऑर्गन हो सकता है, इसका कोई ऐसा फंक्शन नहीं है। जबकि कुछ का कहना है कि ये वाटर एब्जॉर्बिंग स्ट्रक्चर है, वाटर को एब्जॉर्ब करता है। अब लीव्स जो इसके ऊपर होते हैं स्टेम के ऊपर, ये दो तरह के हैं, कुछ हैं साइज़ में छोटे हैं, स्मॉल साइज्ड हैं, और कुछ हैं large sized. The leaves are arranged in four vertical rows. अब पूरी स्टेम के ऊपर फोर रोज़ में ये अरेंज्ड होते हैं। Leaves are present in pairs, ठीक है, एक पेयर मतलब दो लीव्स जो हैं वो स्मॉल लीव्स होंगे और एक पेयर दो लीव्स जो हैं वो लार्ज लीव्स होंगे, और ये पूरी पूरी रोज़ बनाएंगे तो फोर वर्टिकल रोज़ बनेंगी। Two rows are of small leaves and two rows are of large leaves. The larger leaf of each pair is arranged towards the ventral side of the stem and the smaller leaf towards the dorsal side. The leaves bearing sporangia in their axils are called sporophyll. Many sporophylls form cones or strobili. अब इसमें क्या है कि जो लीव्स हैं उसकी अरेंजमेंट ज़्यादातर ये होगी कि जो लार्जर लीव्स हैं वो ज़्यादातर ऊपर की तरफ और जो स्मॉलर लीव्स हैं वो ज़्यादातर नीचे की तरफ नज़र आते हैं, और ये मिल के एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। जो रिप्रोडक्टिव लीव्स होते हैं ये एक कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे कोन या स्ट्रोबिलस कहा जाता है, और जो रिप्रोडक्टिव लीव्स होते हैं उन्हें स्पोरोफिल्स कहा जाता है। इनके साथ स्पोरेंजिया भी अटैच्ड होते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये स्ट्रोबिलस दिखाई गई, तो लीव्स अरेंज होके कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे स्ट्रोबिलस या कोन कहते हैं।
रिप्रोडक्शन इसमें हम देखेंगे कि इसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होगी, दोनों जनरेशन इसमें हैं, स्पोरोफाइट भी और गैमीटोफाइट भी। और इसमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है वो डिफरेंट मेथड से है। फर्स्ट इसमें है फ्रॉम एडवेंटिशियस ब्रांचेस। Selaginella में ऐसा भी होता है कि एडवेंटिशियस ब्रांचेस से वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होती है। These branches separate from the parent body and develop into new sporophyte. कि कुछ ब्रांचेज इसमें जो एडवेंटिशियस ब्रांचेज अराइज होती हैं वो बाद में सेपरेट हो जाती हैं और सेपरेट हो जाने के बाद फिर वो एक कंप्लीट Selaginella का प्लांट बना लेती हैं। फिर इसमें ट्यूबर्स भी बनते हैं ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशंस। तो ये ट्यूबर्स जो हैं जब फिर कंडीशंस फेवरेबल होती हैं तो ये सेपरेट हो जाते हैं और फिर ग्रो करके एक कंप्लीट प्लांट बना लेते हैं Selaginella का। या फिर इसमें रेस्टिंग बड्स भी बनते हैं। Some other species develop resting buds of aerial branches. These are surrounded by leaves. कुछ बड्स बनती हैं which are surrounded by leaves. These birds survive in adverse conditions and develop into new plants. जब तक कंडीशंस अनफेवरेबल होती हैं ये बर्ड्स जो हैं उन कंडीशंस को सर्वाइव करती हैं और उसके बाद जैसे कंडीशंस फेवरेबल होंगी तो ये बर्ड्स सेपरेट होके न्यू प्लांट बना लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि एडवर्स कंडीशन में प्लांट जो है उस उन एडवर्स कंडीशंस को टॉलरेट ना कर सके, लेकिन ये जो बर्ड्स होती हैं ये टॉलरेट करती हैं और उसके बाद फिर ग्रो करके कंप्लीट प्लांट बना लेती हैं। Now asexual reproduction, asexual reproduction spores के ज़रिए होती है। जैसे हमने पहले बात की कि Selaginella जो है वो हेट्रोस्पोरस है, इसमें दो मुख्तलिफ़ तरह के स्पोर्स बनेंगे और इसी तरह से स्पोर्स जिन स्ट्रक्चर्स के अंदर बनते हैं उन्हें स्पोरेंजिया कहते हैं। तो स्पोरेंजिया भी दो मुख्तलिफ़ तरह के होंगे। तो स्पोरेंजिया एंड स्ट्रॉबिलाई, स्ट्रॉबिलस की जमा है स्ट्रॉबिलाई, जिसे कोन को कहते हैं हम strobilus. Selaginella is heterosporous, the larger spores are megaspores and the smaller spores are microspores. दो मुख्तलिफ तरह के जो स्पोर्स हैं वो किस तरह से हैं कि साइज़ में वो मुख्तलिफ हैं। लार्ज जो स्पोर्स हैं उनको मेगास्पोर्स कहते हैं और जो स्मॉल साइज़ के हैं वो माइक्रोस्पोर्स हैं। मेगास्पोर्स जिन स्पोरेंजिया के अंदर बनेंगे उन स्पोरेंजिया को मेगास्पोरेंजिया कहेंगे और माइक्रोस्पोर्स जिन स्पोरेंजिया के अंदर बनेंगे उन स्पोर्स को माइक्रोस्पोर, उन स्पोरेंजिया को माइक्रोस्पोरेंजिया कहेंगे। उसके अलावा ये स्पोरेंजिया कहाँ पर बनते हैं? ये स्पोरेंजिया बनते हैं in the axil of leaves. हमने कहा था कि कुछ रिप्रोडक्टिव लीव्स होते हैं जिनको स्पोरोफिल कहते हैं। ये स्पोरोफिल जो हैं ये मिलके हमने कहा स्ट्रोबिलस बनाते हैं। तो इन स्पोरोफिल्स के ऊपर होते हैं स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया क्योंकि दो मुख्तलिफ तरह के हैं तो जिन स्पोरोफिल्स के ऊपर माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे वो स्पोरोफिल कहलाएंगे माइक्रोस्पोरोफिल, और जिन स्पोरोफिल्स के ऊपर मेगास्पोरेंजिया डेवलप होंगे वो स्पोरोफिल कहलाएंगे megasporophylls. This condition is called stachysporous. The sporophylls form definite cones और स्ट्रोबिलाई। फिर ये स्पोरोफिल्स मिलके कोन या स्ट्रोबिलस बनाएंगे। The arrangement of sporophylls in a strobilus is like bract of a spike. अब इसमें जो अरेंजमेंट होगी कोन्स की या स्ट्रोबिलस की, it is like the bracts of a spike. Spike, it is a type of inflorescence. Inflorescence की एक टाइप है स्पाइक। इन्फ्लोरिसेंस हम कहते हैं अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स को। फ्लावर्स की जो अरेंजमेंट है उसे हम इन्फ्लोरिसेंस कहते हैं और ये डिफरेंट टाइप्स की होती हैं। स्पाइक जैसे कि मोनोकॉट्स में ज़्यादातर ग्रासेस में देख लें या फिर, अ, वीट में तो स्पाइक टाइप पाई जाती है। तो इसमें भी जो अरेंजमेंट है स्ट्रोबिलस की वो स्पाइक लाइक है। Therefore such strobili are also called sporangiophorous spike. Both kinds of sporangia are found in the same strobilus. अब एक ही स्ट्रोबिलस या एक ही कोन के अंदर दोनों स्पोरेंजिया पाए जाएंगे, मेगास्पोरेंजिया भी और माइक्रोस्पोरेंजिया भी। Megasporangia are present in the basal portion. अब उस कोन का जो बेसल पार्ट होगा वहाँ पर मेगास्पोरेंजिया होंगे और जो उसका ऊपर वाला हिस्सा होगा उस पर माइक्रोस्पोरेंजिया होंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दिखाया गया है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखाया गया है स्ट्रोबिलस या कोन का। ये एक पूरी कोन है, ठीक है। अब आप ये देख सकते हैं कि ये उसका मेन एक्सिस है, इसके साथ ये लीव्स हैं, ठीक है, ये, अ, रिप्रोडक्टिव लीव्स हैं जिनको स्पोरोफिल कहा जाता है। स्पी-, अ, लीव के साथ ये छोटी सी आउटग्रोथ सी लाइग्यूल है और फिर हर लीव के ऊपर हमने कहा स्पोरेंजिया होते हैं। और फिर हमने कहा कि ये जो कोन है, कोन के बेसल पार्ट पे जो लीव्स हैं उनके ऊपर होंगे मेगास्पोरेंजिया, ठीक है, यहाँ मेगास्पोरेंजिया हैं, ये भी मेगास्पोरेंजिया हैं और ऊपर वाले जो स्पोरोफिल्स हैं इनके ऊपर माइक्रोस्पोरेंजिया हैं। तो ये जो, अ, लीफ है ये कहलाएगा मेगास्पोरोफिल, इसके ऊपर जो स्पोरेंजियम है ये कहलाएगा मेगास्पोरेंजियम और इसके अंदर जो स्पोर्स हैं वो कहलाएंगे मेगास्पोर्स। इसी तरह से ये जो लीफ है रिप्रोडक्टिव लीफ ये कहलाएगा माइक्रोस्पोरोफिल, इसके ऊपर जो स्पोरेंजिया है ये, अ, माइक्रोस्पोरेंजियम और इसके अंदर जो स्पोर्स होंगे वो माइक्रोस्पोर्स होंगे। माइक्रोस्पोर्स साइज में छोटे होंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये माइक्रोस्पोरोफिल, इसके साथ लाइग्यूल, ये इसका माइक्रोस्पोरेंजियम और इसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे माइक्रोस्पोर्स, ठीक है। ये माइक्रोस्पोरेंजियम की स्टाक है और ये बाहर की इसकी वॉल है और उसके अंदर बहुत सारे माइक्रोस्पोर्स हैं। इसी तरह से आप यहाँ मेगास्पोरेंजियम देखें, इसके बाहर जो लीफ है वो मेगास्पोरोफिल है, साथ लाइग्यूल है। फिर ये जो मेगास्पोरेंजियम है इसके अंदर मेगास्पोर्स बनते हैं और मेगास्पोर्स जो हैं आप देख रहे हैं साइज़ में बड़े हैं माइक्रोस्पोर्स से, तादाद में कम हैं, साइज़ में बड़े हैं। Structure of sporangia. Each microsporangium contains several microspores, but there are only four megaspores in each sporangium. Microsporangium के अंदर बहुत सारे माइक्रोस्पोर्स बनेंगे छोटे-छोटे साइज़ के, जबकि मेगास्पोरेंजियम के अंदर, अ, सिर्फ फोर मेगास्पोर्स बनेंगे। आपको यहाँ पर थ्री नज़र आ रहे हैं एक बैक साइड पे, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, इनके जो स्पोर्स हैं, mature spores are pyramidal in shape. The sporangial wall consist of three layers. The inner most layer is tapetum. अब स्पोरेंजियम की जो वॉल बनती है वो थ्री लेयर्स की होती है। जो सबसे इनर वॉल होती है उसे टेपिटम कहते हैं and it provides nourishment to the developing spores, और ये स्पोर्स को नरिशमेंट प्रोवाइड करती है।
A slit is produced in mature sporangia, the spores come out of this slit. अब इस स्पोरेंजियम की वॉल के ऊपर एक स्लिट सा, एक कट सा या एक बारीक लेयर होती है जहाँ से फिर वो रप्चर होता है और स्पोर्स वहाँ से फिर बाहर आते हैं। जब स्पोर्स बाहर आ जाते हैं तो ये जर्मिनेट होके गैमीटोफाइट बनाते हैं। अब क्योंकि स्पोर्स दो तरह के हैं, माइक्रोस्पोर्स एंड मेगास्पोर्स, तो माइक्रोस्पोर्स ग्रो होकर मेल गैमीटोफाइट बनाएंगे और मेगास्पोर्स जर्मिनेट करके फीमेल गैमीटोफाइट बनाएंगे। Both male and female gametophytes remain within the walls of spores. अब ये स्पोर्स जो हैं ये बना रहे हैं गैमीटोफाइट, तो ये जो माइक्रोस्पोर या मेगास्पोर हैं इनकी डेवलपमेंट या जर्मिनेशन तभी स्टार्ट हो जाती है जब ये अभी स्पोरेंजियम के अंदर होते हैं, तभी ये जर्मिनेट होकर गैमीटोफाइट बनाना शुरू कर देते हैं और फिर एक स्टेज पे ये फिर बाहर आ जाते हैं जब स्पोरेंजियम बर्स्ट होता है और फिर कंप्लीट करते हैं गैमीटोफाइट डेवलपमेंट को। The young embryo develops in the megaspore. This is an approach towards the seed habit. तो ये इनका कैरेक्टर जो है वो थोड़ा सा इनको लेके जाता है टुवर्ड्स the seed development या सीड हैबिट की तरफ। नेक्स्ट गैमीटोफाइट्स या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम इसमें देखेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि माइक्रोस्पोर्स जो हैं वो जर्मिनेट करके बना लेते हैं मेल गैमीटोफाइट। तो किस तरह डेवलपमेंट होती है मेल गैमीटोफाइट की from the microspore? The development of the male gametophyte started within the microsporangium के माइक्रोस्पोर जब अभी स्पोरेंजियम के अंदर होगा तभी वो डिवाइड होना शुरू हो जाएगा और वो डिवाइड होगा into two unequal cells. Microspore divide होगा दो सेल्स में, एक स्मॉल साइज का सेल होगा, एक large. Smaller cell is called prothallial cell and the larger cell is called antheridial cell. The prothallial cell does not divide further. जो स्मॉलर सेल है वो दोबारा अगेन फर्दर जो है वो डिवाइड नहीं होगा, जबकि जो लार्ज साइज का एंथ्रीडियल सेल है वो डिवाइड होके बनाएगा twelve cells. Four cells occupy the centre. Four cells, twelve cells में से जो फोर सेल्स हैं वो सेंटर में आ जाएंगे और बाकी उसकी पेरीफ्री पे बाहर की तरफ एट सेल्स होंगे। तो जो सेंटर वाले फोर सेल्स हैं वो क्या बनाएंगे? वो बनाएंगे प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल और बाकी जो बाहर की तरफ जो एट सेल्स थे वो बाहर उसको एक जैकेट सी बना लेंगे, ठीक है, एंथ्रीडियम की jacket. The microspores are liberated from the sporangia at this twelve cell stage. हमने कहा कि ये डेवलपमेंट तभी स्टार्ट हो जाती है जब स्पोर अभी माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर होता है, तो यहाँ तक इसकी डेवलपमेंट हो जाती है ट्वेल्व सेल स्टेज तक। उसके बाद फिर ये जो माइक्रोस्पोर है ये स्पोरेंजियम से बाहर आता है। The outer eight cells form the jacket of the antheridium. Four central cell थे जिन्होंने प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल बनाया और एट जो थे वो बाहर वाले सेल्स थे जिन्होंने अब बनाना है jacket of antheridium. The androgonial cells divide to produce a mass of 128 to 256 androcytes और एंथेरोजाइड मदर सेल। अब जो सेंटर में हमने कहा फोर एंड्रोगोनियल सेल्स हैं, उन्होंने क्या करना है, उन्होंने डिवाइड होने के बाद बना लेने हैं बहुत सारे एंड्रोसाइट्स या एंथेरोजाइड मदर सेल्स। 128 से 256 एंड्रोसाइट्स वो बना सकते हैं। ईच एंड्रोसाइट या antherozoid mother cell develops into a biflagellated antherozoid. हर एक एंड्रोसाइट फिर बाइफ्लैजिलेटेड एंथेरोजाइड बना लेगा।
The prothallial cell and jacket cells disintegrate. जो शुरू में बना था ना प्रोथेलियल सेल, स्मॉलर सेल, जिसने फर्दर डिवाइड नहीं किया, ये भी डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। और जो बाहर जैकेट वॉल बनी थी, आठ सेल्स जो हैं उन्होंने मिल के बाहर जैकेट बनाई थी एंथ्रीडियम की, वो भी डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे। तो एंथीरोसाइट्स जो है वो बाहर आ जाएंगे, लिबरेट हो जाएंगी जब उनकी बाहर की वॉल जो है डिसइंटीग्रेट हो जाएगी और वो बाहर वाटर में आ जाएंगे। यहाँ पर आप देखें ये स्टेजेस दिखाई गई हैं डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट की कि ये माइक्रोस्पोर है, ठीक है, ये डिवाइड हो रहा है इंटू टू सेल्स, ये एक स्मॉलर सेल्स है, एक लार्जर सेल। स्मॉलर जो है ये प्रोथेलियल सेल है जो कि फर्दर डिवाइड नहीं होगा, और लार्जर सेल जो है ये एंथ्रीडियल सेल है। एंथ्रीडियल सेल जो है ये फर्दर डिवाइड होता है, हमने कहा कि ये सेंटर में इसके फोर सेल्स हो जाते हैं और बाहर जो है वो एट सेल्स होते हैं। ये आप ये तो स्मॉलर जो है प्रोथेलियल सेल है और ये जो एंथ्रीडियल सेल है ये डिवाइड हुआ, सेंटर में इसके फोर सेल्स, ये दो आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, दो इसकी बैक साइड पे होते हैं। तो ये फोर जो सेंटर वाले सेल हैं ये क्या बनाते हैं, प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल। और यहाँ पर आपको एक दो तीन चार बाहर की तरफ चार सेल्स नज़र आ रहे हैं ना, तो चार इसकी बैक साइड पे भी होते हैं, तो ये टोटल एट होते हैं। एट पेरीफ्री के जो सेल्स हैं ये क्या बनाते हैं, ये एंथ्रीडियम की जैकेट बनाते हैं, और सेंटर वाले जो फोर सेल्स होते हैं ये बनाते हैं प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल। अब ये जो प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल्स हैं ये फिर डिवाइड होते हैं और ये बना लेते हैं बहुत सारे एंड्रोसाइट्स या फिर एंथीरोजाइड मदर सेल्स। और हर एक एंड्रोसाइट या एंथीरोजाइड मदर सेल फिर क्या बना लेता है, ये एंथीरोजाइड बना लेता है। एंथीरोजाइड बाइफ्लैजिलेटेड होते हैं, जब इनकी एंथ्रीडियल वॉल बर्स्ट होती है तो ये एंथीरोजाइड्स बाहर वाटर में आ जाते हैं। इसी तरह से डेवलपमेंट है फीमेल गैमेटोफाइट की। मेगास्पोर से ये बनेगा फीमेल गैमेटोफाइट, और मेगास्पोर की जर्मिनेशन भी तभी स्टार्ट हो जाती है जो जब वो अभी मेगास्पोरेंजियम के अंदर ही होता है। The spore increases in size, पहले वो अपने साइज़ को इंक्रीज करेगा। Nucleus of the spore undergo several divisions, उसका न्यूक्लियस डिवाइड होगा। It makes the spore multi nucleated, जिसकी वजह से वो मेगास्पोर जो है वो मल्टी न्यूक्लिएटेड हो जाएगा। A large central vacuole develops in the spore. It pushes the whole of the cytoplasm towards the pointed end of the spore. Center में लार्ज वैक्यूल आ जाएगा और बाकी जो इसका साइटोप्लाज्मिक मैटर है वो सारा पेरीफ्री पे या आउटसाइड बाउंड्री पे आ जाएगा। The vacuole gradually disappears. Two or three layers of cells are formed towards the pointed end of the spore. A clear membrane diaphragm separates the cellular layers from the rest of the cytoplasm. फिर एक एक मेम्ब्रेन सी आ जाएगी जिसे डायफ्राम कहते हैं, जो कि सेपरेट करेगी सेलुलर लेयर्स, लेयर्स को from the cytoplasm. The spore wall ruptures at the pointed end and exposes the cellular layers. फिर स्पोर वॉल जब रप्चर होगी एट द पॉइंटेड एंड तो जो सेलुलर लेयर्स हैं वो एक्सपोज हो जाएंगी। The expose cells develop chloroplast, some cells produce rhizoids. उनमें से कुछ सेल्स जो हैं वो राइजाइड्स बना लेंगे और ये क्लोरोप्लास्ट भी डेवलप करेंगे। यहाँ पर ये फीमेल गैमेटोफाइट का स्ट्रक्चर दिखाया गया है, ठीक है। और इसके अलावा नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे ये आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर है।
Several superficial cells of exposed tissue becomes archegonial initials. अब इसके कुछ सेल्स जो हैं वो आर्चिगोनियल इनिशियल के तौर पे एक्ट करेंगे। आर्चिगोनियल इनिशियल वो सेल है जिसने आगे आर्चिगोनियम बनाना हो। तो आर्चिगोनियल इनिशियल जो है वो कैसे डिवाइड करेगा? It divides into an upper primary cover cell and a lower central cell. ये सेल दो में डिवाइड होगा, ऊपर की तरफ ये बनाएगा प्राइमरी कवर सेल और नीचे की तरफ बनाएगा लोअर सेंट्रल सेल। जो प्राइमरी कवर सेल है वो अगेन डिवाइड करेगा and form the neck of the archegonium. Primary cover cell जो ऊपर की तरफ है इसने आर्चिगोनियम की नेक बनानी है, और जो सेंट्रल सेल है it divides to produce an upper primary canal cell and a lower primary ventral cell. ये डिवाइड होके ऊपर की तरफ प्राइमरी कनाल सेल बनाएगा, नीचे की तरफ primary ventral cell. The primary canal cell functions as the single neck canal cell. अब इसमें जो इसने ऊपर की तरफ प्राइमरी कनाल सेल बनाया है इससे एक ही नेक कनाल सेल बनेगा, और जो प्राइमरी वेंट्रल सेल है ये डिवाइड होगा, ये ऊपर की तरफ वेंट्रल कनाल सेल बनाएगा और नीचे की तरफ एग बनाएगा। अब इसके अराउंड जो है बहुत सारे वेजिटेटिव टिश्यूज़ भी होंगे वेंटर के around. The ventral canal cell and the neck canal cell of the mature archegonium disintegrate and they form a passage for the entry of antherozoid. फिर जब ये मैच्योर हो जाएगा तो नेक कैनाल सेल एक ही है इसमें, वो भी डिसइंटीग्रेट हो जाएगा, वेंट्रल कैनाल सेल भी डिसइंटीग्रेट हो जाएगा और वहाँ से एंथीरोजाइड का रास्ता बन जाएगा। एंथीरोजाइड आके फर्टिलाइज करेगा विद द एग। फर्टिलाइजेशन के लिए मॉइस्चर का होना ज़रूरी है क्योंकि जो एंथीरोजाइड्स हैं वो फ्लैजिलेटेड हैं, they can swim in water. बहुत सारे एंथीरोजाइड्स आएंगे, उनमें से एक जो है वो फ्यूज़ करेगा विद the oosphere या एग और उसको कन्वर्ट कर देगा इंटू जाइगोट या फिर oospore। ये आप देख सकते हैं ये आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसमें, अ, ये नेक सेल्स हैं बाहर के और इसमें एक नेक कैनाल सेल है और एक वेंट्रल कैनाल सेल है। ये डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे और नीचे जो है इसका एग सेल है। ये इसमें स्टेजेस दिखाई गई हैं डेवलपमेंट ऑफ आर्चिगोनियम की और ये मैच्योर स्ट्रक्चर है आर्चिगोनियम का। डेवलपमेंट ऑफ द एम्ब्रियो। अब फर्टिलाइजेशन के बाद oosphere is converted into oospore या जाइगोट। अब ये जो जाइगोट या oospore है divides into two cells. The upper cell enlarges, it is called suspensor. ये oospore दो सेल्स में डिवाइड होगा, जो ऊपर वाला सेल है वो एनलार्ज होकर सस्पेंसर बनाएगा। The lower cell is called the embryonal cell, और जो नीचे वाला सेल है वो एम्ब्रियोनल सेल कहलाएगा और यही एम्ब्रियोनल सेल जो है ये बनाएगा embryo. The suspensor pushes the developing embryo into the tissue of the gametophyte. अब सस्पेंसर ने क्या करना है, जो ऊपर वाला सेल उसने डेवलपिंग एम्ब्रियो को पुश करना है into the tissue of the gametophyte. The embryonal cell divides to form eight cells और ऑक्टेंट्स। हमने बात की थी कि जो इसमें एम्ब्रियो है वो क्वाड्रेंट टाइप है और उसमें आठ सेल्स वो डिवाइड होके बना, पहले इनिशियली बनाता है कि उसमें तीन डिवीजन्स करता है जिससे एट सेल्स बनते हैं, ऑक्टेंट ये हो जाता है।
Two cells of the octant divide more rapidly. अब एम्ब्रियो के आठ जो सेल्स हैं उनमें से दो सेल्स ज़्यादा रैपिडली डिवाइड होंगे, they produce an outgrowth called foot on one side, और वो क्या बना लेंगे, फुट बना लेंगे जो ज़्यादा रैपिडली डिवाइड हो रहे हैं। Foot is the chief food absorbing organ of the developing embryo. ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जाइगोट है, ये डिवाइड हुआ है दो में, ऊपर वाला सेल जो है वो अनलार्ज हो जाएगा, सस्पेंसर बनाएगा, और जो नीचे वाला एम्ब्रियोनल है ये डिवाइड होके इसने आगे एम्ब्रियो बनाना है। ये आप देख रहे हैं कि नीचे वाला जो है इसने एम्ब्रियो बनाना है। ये ऊपर सस्पेंसर और नीचे का जो एक सेल था वो डिवाइड हो हो के उसने ये सारे पार्ट्स बनाने हैं। एम्ब्रियो की डेवलपमेंट कंप्लीट करने के बाद उसने स्पोरोफाइट बनाना है। The remaining cells of octant form a mass of cells. The central group of cells in this mass forms the apical meristem. Center वाले जो सेल्स होंगे वो बनाएंगे एपिकल मेरिस्टेम, वो सेल्स जिनमें सलाहियत होती है कि वो डिवाइड कर सकते हैं। The remaining cells of this mass produced rudiments of the first leaves और कॉटिलिडनरी लीव्स। बाकी जो सेल्स हैं वो इसके कॉटिलिडनरी लीव्स बनाएंगे, और फिर इसमें root primordium arises as a protuberance between the foot and the suspensor. Foot और सस्पेंसर के दरमियान जो है वो रूट प्राइमोर्डियम अराइज होगा जिसने रूट या बनाना है। ठीक है, पहले वो राइजोफोर बनाएगा और राइजोफोर के नीचे से फिर रूट्स अराइज होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ये पार्ट है एम्ब्रियो का, ये कॉटिलिडन बना रहा है, कॉटिलिडनरी लीव, उसके साथ लाइग्यूल, फिर इसमें ये मेरिस्टेमेटिक सेल हैं, ये जो एपिकल सेल, फिर आप देख रहे हैं कि इनके बीच में ये राइजोफोर, और फिर इस तरह से ये नीचे वाला पार्ट तो हमने बताया था कि ये फुट बना लेगा। Further growth of the apical meristem pushes the embryo out of the gametophytic tissue. Stem grows upward taking with it the cotyledonary leaves. फिर ये जो स्टेम है ये ऊपर की तरफ ग्रो करेगी, अपने साथ ये कॉटिलिडन्स को, कॉटिलिडनरी लीव्स को भी ऊपर लेके जाएगी। The rhizophore grows downward, जबकि जो राइजोफोर है वो डाउनवर्ड ग्रो करेगा एंड प्रोड्यूसेज एडवेंटिशियस रूट। ठीक है, स्टेम ऊपर की तरफ ग्रो करेगी, कॉटिलिडन्स भी ऊपर की तरफ जाएंगे और जो राइजोफोर है वो डाउनवर्ड ग्रो करेगा और फिर उससे रूट्स भी अराइज होंगे। इस तरह से ये एक कंप्लीट स्ट्रक्चर स्पोरोफाइट का बना लेंगे। अब इसमें जो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है, हमने कहा कि डोमिनेंट जनरेशन स्पोरोफाइट है, स्पोरोफाइट जनरेशन डिप्लाइड है और इसमें दो मुख्तलिफ तरह के स्पोर्स बनते हैं, माइक्रोस्पोर्स एंड मेगास्पोर्स, और उससे फिर मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट बनते हैं और उनमें बनने वाले जो गैमीट्स हैं वो फ्यूज़ होके फिर डिप्लाइड ओ स्पोर जब बनाते हैं तो ओ स्पोर की डेवलपमेंट से फिर स्पोरोफाइट बन जाते हैं। तो इस तरह अल्टरनेशन होती है दोनों जनरेशन्स की। ये इसमें डोमिनेंट स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर है।
और इसमें फिर इसके ऊपर जो कोन्स या स्ट्रॉबिलस बनते हैं उन कोन्स में हमने कहा माइक्रोस्पोर्स, माइक्रोस्पोरेंजिया भी हैं, मेगास्पोरेंजिया भी हैं। माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोरेंजिया के अंदर मेगास्पोर्स, ठीक है। फिर इनमें जब ये माइक्रोस्पोर मदर सेल से माइक्रोस्पोर्स बनते हैं, मियोसिस होती है, मियोसिस के बाद ये माइक्रोस्पोर्स बनाते हैं। इसी तरह मेगास्पोर मदर सेल्स भी मियोसिस करके मेगास्पोर्स बनाते हैं, ठीक है। रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस होती है तो ये हैप्लाइड हो गए स्पोर्स। अब ये जो स्पोर्स हैं, मेगास्पोर्स जर्मिनेट करके ये बनाएंगे फीमेल गैमेटोफाइट और माइक्रोस्पोर्स जर्मिनेट करके ये बनाएंगे मेल गैमेटोफाइट। मेल गैमेटोफाइट के ऊपर एंथ्रीडियम बनेंगे और फीमेल गैमेटोफाइट के ऊपर आर्चिगोनियम होंगे। आर्चिगोनियम में एग है, एंथ्रीडियम के अंदर एंथीरोजाइड्स हैं। एंथीरोजाइड आके फर्टिलाइज करेंगे एग के साथ। फर्टिलाइजेशन या सिनगैमी जब होगी तो ये बना लेंगे ऊओस्पोर, ठीक है। ये ऊओस्पोर क्योंकि फर्टिलाइजेशन से बना है, इसमें मेल और फीमेल गैमीट्स की फर्टिलाइजेशन हुई है, तो ये दोबारा डिप्लाइड है। अब ये डिप्लाइड ऊओस्पोर जो है ये जर्मिनेट करेगा, ऊपर सस्पेंसर बनाएगा, नीचे एम्ब्रियोनल सेल्स हैं इसके, फिर ये एम्ब्रियोनल सेल्स जो है ये ग्रो करके ये कॉटिलिडनरी लीव्स और स्टेम ऊपर की तरफ अराइज करेंगे, नीचे की तरफ ये राइजोफोर और रूट्स, फिर ये मैच्योर स्ट्रक्चर स्पोरोफाइट का बना लेंगे। तो ये जो स्पोरोफाइट है ये डिप्लाइड है, टू एक्स शो किया गया, ये तमाम स्टेजेस स्पोरोफाइट की हैं। और नीचे देखें तो ये गैमीटोफाइट जो है हैप्लाइड हैं, इसकी स्टेजेस, ये स्टेजेस जो हैं ये गैमीटोफाइट की हैं। इसी तरह से ग्राफिकल लाइफ साइकिल दिखाया गया, Selaginella का स्पोरोफाइट डिप्लाइड, इसमें स्पोरेंजियोफेरस स्पाइक में जो है मेगास्पोरोफिल भी है, माइक्रोस्पोरोफिल भी है। मेगास्पोरोफिल के अंदर मेगास्पोरेंजिया हैं और उनके अंदर मेगास्पोर मदर सेल्स, इनकी मियोसिस से बनेंगे, मियोसिस के बाद यहाँ बनेंगे मेगास्पोर्स, ठीक है। जबकि माइक्रोस्पोर्स मदर सेल्स जो हैं उनकी मियोसिस से बनेंगे माइक्रोस्पोर्स। तो माइक्रोस्पोर्स क्या बनाएंगे? मेल गैमीटोफाइट, जबकि मेगास्पोर्स बनाएंगे फीमेल गैमीटोफाइट। अब ये फीमेल गैमीटोफाइट के ऊपर बनेगा आर्चिगोनिया, मेल गैमीटोफाइट के ऊपर एंथ्रीडियम, आर्चिगोनियम के अंदर एग, एंथ्रीडियम के अंदर स्पर्म या फिर एंथीरोजाइड्स। इनकी फर्टिलाइजेशन से ऊओस्पोर बना और फिर एम्ब्रियो और फिर यंग स्पोरोफाइट से मैच्योर स्पोरोफाइट ऑफ Selaginella. तो ये डिप्लाइड स्टेजेस हैं स्पोरोफाइट की और ये हैप्लाइड स्टेजेस हैं गैमीटोफाइट की। Thank you, अल्लाह हाफिज़।